Success Mantra. We shape future.
Hello everyone, welcome you all in today's The Hindu News Analysis. So आज काफ़ी डिटेल में एनालिसिस होगी, but prior getting details, let's have a sneak peek what is important for us in today's The Hindu. आज चार से पांच टॉपिक है, ये इसमें एक टॉपिक प्लस रहेगा पीएम गति शक्ति में, और गति शक्ति स्कीम न्यूज़ में है, कुछ कुछ स्कीम्स बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहते हैं। तमिलनाडु ब्रेकफास्ट स्कीम हो गया, गति शक्ति हो गया, इसके साथ आपको जो वंदे भारत का प्रोजेक्ट था वो भी न्यूज़ में है। You can expect policy questions from the CLAT as well and AILET as well, right? ये जो फर्स्ट टॉपिक है, SC delivers split verdict on Karnataka hijab ban, right? इस टॉपिक पे please it's my humble request to all of you कि आप कोई ओपिनियन ना बनाए, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने भी ओपिनियन नहीं बनाया है, right? Supreme Court delivers split verdict on Karnataka hijab case. तो इसमें CLAT और AILET के पर्सपेक्टिव से क्या इंपॉर्टेंट है इस बारे में तो प्राइमा फेसा ही बात होगी हमारी, but we'll get into the details of the philosophy, what exactly this judgment talks about. Split verdict का मतलब क्या हुआ, ये अभी रिवीजन में जाएगी, ये एक बार बड़े बेंच को रेफर कर दी जाएगी, because it was a division bench. Division bench क्या होती है? दो से तीन जज की जो बेंच होती है उसे डिवीजन बेंच कहते हैं। कर्नाटका हाईकोर्ट की फुल जज बेंच थी, मतलब पांच से सात जज की बेंच होगी। तो अब दो या तीन से बड़ी जज को रेफर किया जाएगा कि सर देखो हमसे हमने स्प्लिट कर दिया, हमारी ओपिनियन डिफर कर गई, तो बातें करेंगे उसके बारे में भी। नेक्स्ट जनरेशन लॉन्च व्हीकल, ये इसरो से बहुत अच्छी न्यूज़ है इसरो के रिगार्डिंग, और एक साइंस कॉन्क्लेव हुआ था, it connect with there, right. Third is the slender loris, ये बहुत न्यूज़ में है आजकल, इसके बारे में भी देखेंगे, ये कुछ यूनिक है and we have a question over it also. And PM Gati Shakti जिसके बारे में हम लोगों ने अभी बात की। तो थोड़ा सा कॉन्सेंट्रेशन रखेंगे यहाँ पर टॉपिक्स के बीच में, क्योंकि पहला टॉपिक काफ़ी डिटेल होने वाला है and it is important as per your current and legal aspect both, right. तो ये है Supreme Court delivers split verdict on Karnataka hijab ban. देखिए, अगर इन माई ओपिनियन, अगर आप मुझसे पूछे कि सर आपका क्या ओपिनियन है हिजाब बैन, क्योंकि होता है लोगों में क्यूरियोसिटी कि आपका क्या ओपिनियन, आपका क्या ओपिनियन, तो देखो इन अ मॉडर्न सोसाइटी किसी भी तरह का, in a modern liberal democracy बोल लीजिए आप तो बेटर से, किसी भी तरह का व्हील या फिर जैसे आप घूंघट कहते हैं हिंदी में या हिजाब, ये नहीं होना चाहिए, राइट। क्योंकि हिजाब और व्हील ये आपकी आइडेंटिटी को कवर करते हैं। एंड सुप्रीम कोर्ट ने भी यही बात बोली, एक जज है हमारे जज साहब, उन्होंने यही बात बोला कि there should not be any kind of hijab, ये क्वेश्चन ही नहीं बनता है कि हिजाब होना चाहिए नहीं होना चाहिए, ऑब्वियसली नहीं होना चाहिए, बिकॉज ये एक आइडेंटिटी है, आपकी आइडेंटिटी को ढक रहा है ये चीज़। दूसरे जज ने क्या कहा, उन्होंने चॉइस का मैटर बनाया, लेकिन जैसे ही चॉइस, लेकिन दोनों एक कॉमन पे आप पॉइंट पे आके मिल गए कि हमें एक मॉडर्न लिबरल सोसाइटी बनानी है। और मॉडर्न लिबरल सोसाइटी का मतलब अगर आप आज चॉइस बोल रहे हो तो कल आप इसे हटा ही दोगे फाइनली, राइट। तो ये बहुत ही अन लाइक इलीगल होगा इस टाइम पे इस पे कुछ ओपिनियन बोलना, क्योंकि मैटर सब जुडिस है and one should not make any kind of debate और ओपिनियन ऑन दिस, राइट, क्योंकि ये इन्फ्लुएंस करता है कहीं ना कहीं। And don't ever try to watch TV media debates और उस पर आप अपनी ओपिनियन बनाएं तो वो opinion is just like a false opinion होगी। देखते हैं कर्नाटका हिजाब रो ये शुरू कहाँ से हुआ था। It is very important and I have made a complete notes over here, right. ये केसेस हैं कुछ जो सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट में साइट हुए हैं, and if you want to read the judgment you can download it from the live law as well. But अगर नहीं डाउनलोड करना है, नहीं पढ़ना है, कोई बात नहीं, I have everything for you in regarding this. ये कहानी शुरू कहाँ से हुई थी? मार्च में भी आप लोगों ने देखा था ये कहानी शुरू हुई थी, and you can expect CLAT to ask question on this या फिर कोई भी लॉ एग्जाम एग्जामिनेशन, राइट। कर्नाटका गवर्नमेंट एक ऑर्डर इशू करती है जिसे हम कहते हैं Karnataka education act, education act 1983। इसमें इन्होंने एक ऑर्डर इशू किया, एक ऑर्डर इशू किया जिसमें उन्होंने कहा कि एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में किसी भी तरह की हिजाब, व्हील या फिर religious practice which is against the uniform will not be allowed. तो इन्होंने ये ऑर्डर किया था। अगर आपने ऑर्डर नहीं पढ़ा हो इट्स कंप्लीटली फाइन, इसको फॉलो कर लो, वो पूरा ऑर्डर समझ में आ जाएगा। तो आपके लिए पहला क्वेश्चन ही यहाँ पे बनता है कि किस, किस एक्ट के थ्रू ये ऑर्डर इशू हुआ था? कर्नाटका एजुकेशन एक्ट 1983। ये ओपिनियन और एजुकेशन दोनों पर्सपेक्टिव से ये टॉपिक चल रहा है, राइट। तो थोड़ा सा पेशेंस रखना है और चीज़ों को सेग्रीगेट करते हुए समझना है। तो कर्नाटका एजुकेशन एक्ट 1983 के तहत ये ऑर्डर इशू किया उन्होंने, ठीक है। चलिए अब ऑर्डर इशू हो गया, इसके अगेंस्ट इस ऑर्डर पर्टिकुलर, जैसे मान लीजिए कि ये ऑर्डर था, इस ऑर्डर को चैलेंज किया गया कर्नाटका हाई कोर्ट में, जिसको देख रही थी फुल बेंच। नाउ क्वेश्चन अराइजेस कि सर फुल बेंच क्या होती है? फुल बेंच क्या होती है? फुल बेंच होता है फाइव टू सिक्स जज की, फाइव टू सेवन जज की जो बेंच होती है उन्हें हम फुल या फिर कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच भी कभी कभार हम बोलते हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बोलते हैं उसको हम, राइट। और एक होती है डिवीजन बेंच, डिवीजन बेंच होती है टू टू थ्री की, राइट। डिवीजन बेंच दो से तीन की होती है, तो इसे हम कहते हैं full bench, constitutional bench, division bench, ये हम लोगों ने जान लिया। तो कर्नाटका हाई कोर्ट की फुल बेंच जो है वो इस मैटर की सुनवाई कर रही थी। उन्होंने कहा कि ये ऑर्डर जो है गवर्नमेंट का under the Karnataka education act it is completely legal, और उन्होंने अपहेल्ड कर दिया। अपहेल्ड मतलब उसको सही ठहराना, उन्होंने सही ठहरा दिया। तो उस ऑर्डर, उस जजमेंट के अगेंस्ट, कर्नाटका हाई कोर्ट के जजमेंट के अगेंस्ट चैलेंज आया सुप्रीम कोर्ट में, और केस का नाम क्या था?
Ayesha Shifa versus state of Karnataka and others. Ayesha, Ayesha Shifa versus state of Karnataka and others, ये केस मुंह जवानी याद होनी चाहिए। नींद में उठा के पूछ लें क्या नाम था hijabcase का, बताओ, बता देना, Shifa versus state of Karnataka या Ayesha Shifa versus state of Karnataka and others, ये केस का नाम था। तो इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने मतलब पूरी सुनवाई अपनी लास्ट मंथ ही खत्म कर ली थी, बट सुप्रीम कोर्ट ने जो वर्डिक्ट दिया वो कल दिया। उसमें उन्होंने कहा कि देखो हम दो ओपिनियन दे रहे हैं, दो जज थे, दोनों ने अलग-अलग ओपिनियन दिया, राइट। टू जज की बेंच थी, उन्होंने वो स्प्लिट हो गए इसके रिगार्डिंग। एक थे हमारे जस्टिस सुधांशु धूलिया और एक थे जस्टिस हेमंत गुप्ता। जस्टिस सुधांशु धूलिया ने क्या कहा, उन्होंने अपील अलाउ किया and set aside the judgement of Karnataka high court. मतलब अपील क्या अलाउ किया, अपील क्या अपील अलाउ करने का मतलब क्या हुआ कि जो कर्नाटका हाई कोर्ट के अगेंस्ट गए, कर्नाटका हाई कोर्ट ने क्या कहा कि this act is completely valid, हिजाब आपको नहीं पहनना है स्कूल्स में, ठीक है, ये कर्नाटका हाई कोर्ट ने कहा था। इसके अगेंस्ट जो आयशा शिफा है वो ग-, चली गई सुप्रीम कोर्ट में और जस्टिस सुधांशु धूलिया ने कहा बिल्कुल सही है ये जजमेंट, कर्नाटका हाई कोर्ट की जजमेंट सेट असाइड किया और अपील को अलाउ कर दिया कि नहीं नहीं ठीक है, इट इज कंप्लीटली फाइन। क्यों, अब क्यों फाइन है ये कंप्लीटली फाइन, क्योंकि सुधांशु धूलिया का जो ओपिनियन था वो थोड़ा सा अलग तरीके से गया। उन्होंने कर्नाटका हाई कोर्ट के जजमेंट को सेट असाइड किया, जैसे ये जजमेंट था कर्नाटका हाई कोर्ट की कि हम वैलिड कर रहे हैं, इन्होंने कहा हटाओ, सेट असाइड कर दिया, इन्होंने अपना जजमेंट दिया। इन्होंने कहा कि देखिए हिजाब होना ही नहीं चाहिए, there should not be any kind of hijab, right. अब माय बैड, इन्होंने कहा कि हिजाब जो है it is a matter of choice, my bad, pardon me please for this, hijab is a matter of choice, 89 page की जजमेंट थी, hijab is a matter of choice, right. और इसके बारे में हम पढ़ेंगे किस किस आर्टिकल्स के अंदर ये प्रोवाइड किया है, आर्टिकल 25, 26, 13, 21, 51, इन सबको इन्होंने साइट किया और बहुत सारे केसेस। और ये जो इनका बेसिस था ये था एक केस पे, बिजॉय इमैनुअल, विजय, बिजॉय इमैनुअल का केस था। और अगर आप लॉ पढ़ रहे हैं तो आपको बिजॉय इमैनुअल का केस पता होना चाहिए। विजय इमैनुअल के केस को प्यार से बोला जाता है नेशनल एंथम केस। इसमें यह कहा गया था कि नेशनल एंथम होने समय you should respect the national anthem, stand, right, but you need not sing it. अगर आप नहीं गाना चाहते हैं तो आप बिल्कुल भी मत गाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आपको खड़े होना है, आपको रिस्पेक्ट पे करना है नेशनल एंथम को, राइट। तो विजय इमैनुअल में यह कि it is a matter of choice, और ये चीज सुधांशु धूलिया ने कही, उन्होंने कर्नाटका हाई कोर्ट के जजमेंट को सेट असाइड कर दिया। Now coming to the Hemant Gupta, Hemant Gupta ने क्या किया, ही upholded the verdict, hijab ban verdict of Karnataka. ये काफी मॉडर्न अप्रोच है, इस पर थोड़ा सा ध्यान देना है। It is the most modern approach.
वन स्टेप अहेड गए ये। इन्होंने कहा हिजाब जैसी कोई चीज़ नहीं होनी चाहिए, और इन्होंने अपने ऑबिटर डिक्टा में कहा, देखिए कोई भी जजमेंट होता है उसके तीन पार्ट्स होते हैं, एक तो जजमेंट जो रहेगा ऑबिटर डिक्टा और रेशियो डेसिडेंडा है। ऑबिटर डिक्टा में इन्होंने कहा, जो ऑबिटर डिक्टा इंपॉर्टेंस होल्ड नहीं करता है, दो ऑबिटर डिक्टा बहुत इंटरनेट पे वायरल होते हैं, इन्होंने यही कहा ऑबिटर डिक्टा में कि सर हिजाब की तो बात ही नहीं होनी चाहिए, right, why there is hijab, it is against your identity और आर्टिकल 21 के अगेंस्ट है। तो ऐसी ऐसी बहुत सारी बातें हुई, बट सुधांशु धुलिया का जो स्टेटमेंट है वो थोड़ा वाटर होल्ड करता है, क्योंकि उन्होंने चॉइस की बात की, उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन की बात की है, राइट। और बिजॉय इमैनुअल को साइट कर दिया, और बहुत सारे केसेस साइट हुए हैं that I will tell you earlier. और एक डॉक्ट्रिन भी इसमें एक नया डिफाइन, नया डिफाइन क्या हो रहा है, ये पुराना ही डॉक्ट्रिन है, doctrine of essential religious practices. Doctrine of essential religious practices इस पूरे केस में एक बार और उठ के आया, जो आप अपने एग्जामिनर से एक्सेप्ट, एक्सपेक्ट कर सकते हैं, राइट। तो आई होप यहाँ तक क्लियर है। नाउ अब इस पूरे केस में कुछ आर्टिकल सामने आए। पहला है आर्टिकल 13, इसको थोड़ा डिटेल में बात करेंगे। आर्टिकल 13 के बारे में अगर बात करें तो क्या बोलता है, लॉज इनकंसिस्टेंट विद और in derogation with the fundamental rights. Sir मतलब क्या हुआ, देखो आर्टिकल 13 ये क्लियर होना चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, this is the fine basic, right. चलिए आर्टिकल्स की बात करते हैं। Article 13, laws inconsistent with the और in derogation with the fundamental right. Article 13 basically आपको तीन पार्ट में आता है, राइट। पहला है pre constitutional laws, pre constitutional laws, उसके बाद आता है पोस्ट कॉन्स्टिट्यूशनल लॉज, जिसे हम कहते हैं doctrine of severability. Current affairs कम लीगल ज़्यादा पढ़ाया जा रहा है यहाँ पे। और ये है लॉ, लॉ इन फोर्स। इसको थोड़ा सा ध्यान रखिए, I will discuss it together. Pre constitutional laws वो होते हैं कि 1947 से पहले, मतलब कॉन्स्टिट्यूशन आने से पहले, और 1950 कह लीजिए, कॉन्स्टिट्यूशन आने से पहले जो भी लॉज बने वो प्री कॉन्स्टिट्यूशनल है। और अगर वो फंडामेंटल राइट के अगेंस्ट हैं, दैट पर्टिकुलर एक्ट, अगर मान लीजिए कोई लॉ आया हुआ था उस टाइम के जो आज के फंडामेंटल राइट के अगेंस्ट है, तो उसको हटना पड़ेगा, उसके ऊपर एक्लिप्स लग जाएगा। इसे हम कहते हैं डॉक्ट्रिन ऑफ eclipse. बहुत डिटेल में जा रहे हैं हम, बहुत ज़्यादा डिटेल में जा रहे हैं हम लोग, राइट। तो थोड़ा सा ध्यान देना, वो जजमेंट एक केवल इतना पार्ट पढ़ लिया कि हाँ केस का नाम है, वहाँ पे काम खत्म नहीं होता है। Your work starts here, right. And so comment section में भी बताइएगा इज इट ओके कि आप लोग को पूरा क्लियर हो रहा है या नहीं चीज़ है, right. Pre constitutional law, doctrine of eclipse होता है कि जितना पार्ट, जितना पार्ट वो गलत है, तो यहाँ पर जो डॉक्ट्रिन ऑफ एक्लिप्स है उसकी बात हो रही है कि जितना अगर कौन 1950 से पहले जो भी लॉज आए और वो अभी के फंडामेंटल राइट्स से डेरोगेटरी है, मतलब अगेंस्ट जा रहे हैं, तो उस पर्टिकुलर पार्ट को आप काट देंगे, उसके ऊपर एक्लिप्स लगा देंगे, राइट। तो जैसे ये सपोज कर लीजिए ये पूरा एक्ट है और इसका इतना पार्ट जो है वो फंडामेंटल राइट के अगेंस्ट जा रहा है, तो इसके ऊपर एक्लिप्स लग जाएगा, राइट। उतना पार्ट हटा देंगे, बाकी यूज कर लेंगे अगर यूजेबल है तो, नहीं तो नहीं। Now it comes to the post constitutional laws, कि अगर कॉन्स्टिट्यूशन आने के बाद अगर कोई ऐसा लॉ बनता है जो कि आपके फंडामेंटल राइट के अगेंस्ट है, तो that law in whole had to go. Severability का कॉन्सेप्ट आएगा और सेवरेबिलिटी का मतलब होता है उतना सेवर तो किया जाएगा, बट अगर वो इनकंसिस्टेंट है तो उसको पूरा खत्म किया जाएगा, राइट। तो ये चीजें याद रखनी है। और ये third part is the law and law enforce, वो डिफाइन कर रहा है लॉ एंड लॉ इनफोर्स, एक बार देख लेना, वो क्लियर हो जाएगी। There is nothing to discuss more and more on this. चलिए आते सुधांशु धुलिया का देखा हम लोगों ने, हेमंत गुप्ता जी को भी देखा कि सुधांशु धुलिया ने क्या कहा, सेट असाइड कर दिया। उन्होंने कहा it is a matter of choice, you can not impose them, matter of choice, right. Article 13 देख लिया हम लोगों ने। इस केस के जो जो आर्टिकल्स है ना उन्हीं को डिस्कस किया जा रहा है यहाँ पे। यहाँ पर एक आर्टिकल आता है आर्टिकल 19(1A, राइट। एक आता है आर्टिकल 19(1A। आर्टिकल 19(1A क्या बोलता है? Freedom of speech and expression. आपको लग रहा हो कि सर ये freedom of speech and expression क्यों आ रहा है यहाँ पे, यहाँ पे तो कुछ बोली नहीं जा रही है, चीजें आ रही है। Freedom of speech and expression का मतलब यही होता है the thing you are expressing, हिजाब पहनना is expressing I belong to a particular religion. अगर मैं आज तिलक लगा करके यहाँ पर पढ़ाना शुरू करता हूँ, what exactly it means, it is expression कि हाँ मैंने पूजा किया आज, is a kind of expression, completely fine. तो ये हमारा फ्रीडम हमें राइट देता है, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन हमें फंडामेंटल राइट देता है। Now article 25, freedom of conscience and free profession, practice and propagate, right. Practice करना है, प्रोपोगेट करेंगे और प्रोफेस करेंगे। प्रोफेस, प्रैक्टिस एंड प्रोपोगेट का राइट देता है article 25। And in a lot of cases irrespective it is Shirur Math, it is Kesavananda Bharati और anything, any so and so forth course, Indira Sawhney versus Union of India, जो हम लोगों ने कुछ दिन पहले ही देखा था when we were talking about the Mandal Commission. तो ये जो केसेस है ना, ये आर्टिकल ये बोलता है कि सुनो बॉस, ये जितने भी है ना, you can not read in a diverse form, कि आपने इसका फर्स्ट पैरा अलग पढ़ लिया, सेकंड पैरा अलग पढ़ लिया, बिल्कुल नहीं।
प्रोफेस, प्रैक्टिस एंड प्रोपगेट एक साथ चलेगा, there is no if और बट, राइट। तो इसको थोड़ा सा देखना है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं कौन सा आर्टिकल इस केस में आया। Next article is article 26, freedom to manage religious affairs. Religious affairs, ये जो वक्फ वाले जितने प्रॉपर्टीज होते हैं वो इसी में आते हैं, राइट। और जितने भी मठ होते हैं, ये जो आप बनते हैं मठ या हिंदू कॉलेज बन रहे हैं इस टाइप के कुछ, या कोई मुस्लिम मदरसास बनता है, ये सब इसी के अंदर आते हैं। Freedom to manage religious affairs, तो सॉरी मदरसा आपको आर्टिकल 29, 30 में आ जाता है। 26 में जो रिलीजियस अफेयर्स होते हैं, जितने मठ होते हैं या फिर आप कह लीजिए जो रिलीजियस एंडोमेंट्स होते हैं, वो 26 में आते हैं कि अपने जो भी रिलीजियस अफेयर्स हैं उनको हम मैनेज करेंगे। टेम्पल्स, मस्जिद एंड ऑल, जो भी सिख कम्युनिटी के भी जितनी चीज़ें हैं सब इसमें आ जाती हैं। आर्टिकल 21 क्या बोलता है? No person shall be deprived of his life और personal liberty except according to the procedure established by law. ठीक है, प्रोसीजर एस्टेब्लिश्ड बाय लॉ ही यहाँ पर देता है हिजाब कि सर ये तो मेरा right to life and personal liberty है, हम हिजाब पहने ना पहने, it is person my choice, completely agreeing it is your choice. तो मैं यहाँ पे किसी के जजमेंट को फेवर करने नहीं खड़ा हुआ हूँ, बट ये प्रोविजंस जो उस पर्टिकुलर जजमेंट में मेंशन किए कि हाँ ये ये चीजें हैं, that's why I am saying this, right. और जो दूसरे जस्टिस साहब थे मेहता साहब, उनका भी, धुलिया साहब का भी कहना बेस्ट था कि नहीं होना चाहिए, it is against your particular identity, right. और सही बात है, अगर मैं यहाँ पर कुछ कोई कपड़ा पहन के खड़ा हो जाऊँ, like just I take a towel and just cover my face, पहचान पाओगे मुझे? मेरी कोई आइडेंटिटी रहेगी? नहीं रहेगी। सो इट इज कम, एक तरह से कहना भी सही है कि हाँ आपकी चॉइस है कॉन्स्टिट्यूशनल वाइज। थियोलॉजी पे जाएँगे तो हाँ नहीं होना चाहिए, because it is a modern liberal democracy. किसी भी तरह का हिजाब, किसी भी तरह का व्हील मतलब घूंघट, किसी भी तरह की चीज नहीं होनी चाहिए आज की सोसाइटी में, राइट। चलिए अब उसके बाद आर्टिकल 51 आता है। यहाँ पर वेलफेयर स्टेट की बात होती है, यहाँ पर बात होती है welfare state. Welfare state, welfare state का मतलब क्या होता है? आपको पीस एंड सिक्योरिटी मेंटेन करना, ये स्टेट की ड्यूटी है, ठीक है। तो इसमें आपको आई गेस की सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी ना, और एक बार ये केस अच्छे से क्लियर हो जाए तो डू मेंशन कि हाँ सर क्लियर हो गई नहीं हुई, please do mention, right. Because वो 89 पेजेस की जजमेंट पढ़ने के बाद मैंने ये 5-6 पेज की पीपीटी बनाई है, राइट। और ये जो, ये जो नोट्स हैं ये वो 90 पेज की जजमेंट पढ़ने के बाद बन पाई है। इस पर्टिकुलर केस में एक बात उठ रही थी, sir doctrine of essential religious practice है हमारा, तो doctrine of essential religious practice, अच्छा क्या होती है बताना doctrine of essential religious practice? पता ही नहीं होगी क्योंकि कहीं डिफाइन ही नहीं किया हुआ है, कहीं यूज भी नहीं किया गया। इवन जिस केस का नाम लिया जाता है शिरूर मठ केस 1954, शिरूर मठ केस में कोर्ट ने कहीं स्पेशली ये वर्ड यूज नहीं किया, देयर इज अ डॉक्ट्रिन, ये तो बना लिया है कोर्ट ने doctrine of essential religious practice, कुछ हो इस, इस ना इस टाइप की किसी चीज को कोर्ट ने कभी डिफाइन नहीं किया। जैसे doctrine of basic structure came from Kesavananda Bharati, Shripad Yeligarburu, Kesavananda Bharati versus state of Kerala, right. 23 अप्रैल और मार्च की केस थी वो, कि 23 अप्रैल, यस 23 अप्रैल की केस थी वो।
तो केशवानंद भारती में डिफाइन किया, लेकिन ये जो पॉइंट है ना doctrine of essential religious practice कहीं पर डिफाइन नहीं है। इस केस में कहाँ से आ गया sir doctrine of essential religious practice? इस केस में आएगा बिकॉज जब हिजाब की बात हुई तो कुरान का एक सूरा, कुरान का एक सूरा मेंशन किया गया, सूरा 33, सूरा 33 वर्स 59, सूरा 33 वर्स 59 में ये बोला गया, ओ माई अल्लाह, ओ माई अलमाइटी, इस टाइप का वर्ड यूज किया गया। उसमें ओवरऑल कॉन्टेक्स्ट अगर मैं बताऊं आपको तो उसमें भी <coughs> स्पेशली कहीं मेंशन नहीं है, उसमें भी यही चीज़ें बताई गई हैं कि आपको अपना कवर करके चलना है बॉडी टू अगेंस्ट द जो भी molestation and harm to the women body, उसके लिए। बट उसमें भी है कि वो Allah will forgive you and all. तो ये बातें की गई है सूरा 33 वर्स 59। वहीं से ये चीज़ें उठी कि सर ये तो एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस है, और प्रायर बहुत सारे कोर्ट्स ने, बेंचेस ने इसको कहा कि it is essential religious practice, and the beauty of this division benches, they did not go into it. उन्होंने सिंपली कहा कि रिलीजियस, एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस की तो बात ही नहीं है, because why it is, there is no talk of essential religious practice, because the very fundamental of this thing is violating the fundamental right of the girl child, right? ये चीजें समझनी है। That's why I told you 25 26 prior कि सर कैसे हो सकती है बात एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस की जब आपका फंडामेंटल राइट ही वायलेट हो रहा है, राइट? तो इस पे थोड़ा सा फोकस करना है। और essential religious practice is a test doctrine evolved by the Supreme Court to protect only such religious practice under fundamental rights which are essential and integral. The doctrine essentiality was invented by the Supreme Court in Shirur Mutt case in 1954. अगर आए तो इस केस का नाम डाल देना। This is the complete answer. Essential religious practice में वो चीजें होती हैं जो इंटीग्रल पार्ट हो आपके रिलीजन का, जैसे क-, जैसे पांच क होता है सिख में, राइट, केश, कृपान, कंघा, कच्छा एंड जो भी है उसमें, तो वो सारी चीजें आ जाती हैं, तो इसमें ये है, ठीक है। तो सिख की एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस है पगड़ी पहनना, तो वो पगड़ी पहनना एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस है, तो वो आर्म फोर्सेज में भी अलाउड है, है ना, आर्म फोर्सेज में भी अलाउड है, क्लासरूम्स में भी अलाउड होंगे आपके, मेरे भी कुछ सिख फ्रेंड हैं तो वो अलाउड होते हैं, तो that is considered as an essential religious practice. तो क्वेश्चन उठा क्या कुरान में ये चीज एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस होगी? इस कोर्ट ने जाने से ही मना कर दिया। उन्होंने कहा कि sir why do you not, you need to go into the essential religious practice because the very fundamental right is being violated. बात सही है, गौर करने वाली बात है, ठीक है। तो इस पे थोड़ा ध्यान देना, एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस और किस केस में आया ये भी बता दिया, राइट। अब इससे रिलेटेड कुछ कुछ केसेस हैं जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाते हैं और वो जंप इन करेंगे when every, whenever there is a talk of essential religious practice, right. ये चीजें थोड़ी थोड़ी याद रखनी है एंड वो जो पैसेज देते हैं ना, वो पैसेज में फिर ये सब चीज एंटर हो जाता है।
तो चलिए देखते हैं। पहले आया था हिंदू टेम्पल के रिगार्डिंग सबरीमाला केस, ठीक है। सबरीमाला केस आया था, बहुत हाइप हुआ था Sabarimala case. Even there is a mine research paper also which which has published on one of the website of some research paper, right. तो उसमें सबरीमाला के रिगार्डिंग ये लिखा गया था कि four S to one judgement था, एक विमेन जज हैं जस्टिस इंदु मल्होत्रा, उन्होंने ही डिसेंट कर दिया। और इसमें एक डीटी के बारे में बात हुई थी, Lord Ayyappa. And I, I, I think I did extensive research of 2 months on this very particular case, so I do have a strong grasp over this case, right. 28 September 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने बैन लिफ्ट कर लिया। देखिए क्या था पूरी कहानी, 1990 से पहले की कहानी है ये, अभी तो नया चल रहा था young lawyers association versus, uh, Sabarimala वाला। तो वो चलिए वो बात की बातें हैं। तो ये केस तो नया आप लोगों ने सुना होगा, बट ये केस बहुत पुराना है, 1990 से भी पहले की केस है ये। तो इसमें क्या था कि women from a particular age group, that is from 14 to 55 are not allowed to enter because of the menstrual cycle, right. तो सुप्रीम कोर्ट में ये बातें गई, तो सबने डिफेंस किया कि भाई मेंस्ट्रुएटिंग का पा-, पावर ही नहीं है, ten to, ten to fifty है यहाँ पे, ठीक है। तो अयप्पा श्राइन जो मैंने बताया ये केरला में है, मेजोरिटी वर्डिक्ट फोर एस टू वन थी, डिसेंट किया था इंदु मल्होत्रा ने, इनका नाम याद रखिएगा। तो इसमें एसेंशियल रिलीजियस कहाँ से आया? तो जब अयप्पा टेम्पल वालों ने कहा, सबरीमाला टेम्पल वालों ने कहा कि it is our essential practice कि womens are not allowed when they are in the menstruating age because of some scientific power, उन्होंने बहुत सारी उसमें बातें कही। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा it is against the fundamental right, भाई क्या कर रहे हो, ये तो हो ही नहीं सकता, राइट। तो ये याद रखना है ये केस। सेकंड केस है आपको Muslim women's entry into the mosque. ये केस अभी भी चल रहा है, मॉस्क में एंटर होने वाला, राइट। और एक दाऊदी वोहरा वाला भी कम्युनिटी वाला केस है, उसमें भी हम देखेंगे। दिस मॉस्क के केस से मुझे एक केस याद आता है, आप एक बार पढ़िएगा जरूर उसको, अ, हाजी अली दरगाह केस, हाजी अली दरगाह केस, ये केस जरूर से देखिएगा, हाजी अली दरगाह केस, जिसमें, अ, कुछ था कि women were not allowed into the Haji Ali Dargah sanctum sanctorum, मतलब जो गर्भगृह होता है, गर्भगृह नहीं यूज़ करना चाहिए मुझे वर्ड, जो मेन सेंटर होता है मस्जिद का, वहाँ पर अलाउड नहीं था इन्हें दरगाह के, बट इस केस के बाद अलाउ हो गया, ठीक है। तो ये चीज़ देखनी है। और 2019 में women entry into the mosque in the musalla, musalla word याद रखना, the main prayer area, right. अब हिंदू में क्या होता है, गर्भगृह होता है। गर्भगृह मतलब क्या होता है सर, जहाँ पर डीटी होते हैं, जहाँ पे जो भगवान की मूर्ति रखी जाती है ना, that particular portion is known as garbhagriha. And Muslim में मुसल्ला, जहाँ पे प्रेयर होता है, ठीक है। ये चीज़ें याद रखनी है। एंड हाजी अली दरगाह केस तो बहुत अच्छे से याद रखना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आते हैं। Next is regarding the female genital mutilation, FGM. ये बड़ा इंपॉर्टेंट केस है, दाऊदी बोहरा का कम्युनिटी का केस। बेसिकली इस केस में क्या हुआ था, ये महाराष्ट्र से ओरिजिनेट हुआ है ये पूरी कहानी। बट इस केस में जाने से पहले let me tell you two important things. तो इसको डिलीट करते हैं और देखते हैं, दो इंपॉर्टेंट केसेस हैं दाऊदी बोहरा से रिलेटेड।
आप लोग लिख लीजिएगा, it will help you only, right. तो चलिए दाऊदी बोहरा में देखते हैं क्या था। एक केस था Sardar Syedna Tahir versus state of Bombay, state of Bombay 1962 का केस है ये। तो देखो इस केस में जाने से पहले मैं थोड़ा सा बात करूंगा कि एफजीएम क्या होता है, फीमेल जेनिटल म्यूटिलेशन। आप लोगों ने एक वर्ड सुना होगा या नहीं भी सुना होगा तो सुन लीजिए। खतना एक वर्ड होता है, राइट। खतना का मतलब होता है जो एक्स्ट्रा, जो मतलब क्या कहा जाता है, जो skin, extra skin in the private part, उसको हटा दिया जाता है, राइट। उसी को कहा जाता है खतना। तो इसके अगेंस्ट भी केस गया, दाऊदी बोहरा कम्युनिटी में ये चीज़ होती है। Sardar Syedna Tahir versus state of Bombay में ये केस गया। फाइव जज की बेंच थी, फाइव जज बेंच ने कहा कि हाँ it is their essential practice. अब इस चीज़ को काटा जाएगा, कैसे काटा जाएगा लेकिन अभी नहीं। इसके बाद एक केस आया जिसका नाम था central board of Dawoodi Bohra versus state of Maharashtra. जैसे ही इस ये केस आया, ये केस आपका 2019 के अराउंड आया था, तो एक ना एक्ट पास हुआ, 2015 कर लेना एक बार, देख लेना, just do a cross check कि ये केस जैसे ही आया, सेकंड वाला central board of Dawoodi Bohra versus state of Maharashtra लिखा है यहाँ पे, थोड़ा सा कंप्लाई कर लीजिए। इसके बाद एक एक्ट आता है Maharashtra, Maharashtra protection of people from, protection of people from social evil act nine two thousand sixteen. ये जो एक्ट था इससे क्या हुआ, इन्होंने कहा कि जो दाऊदी बोहरा कम्युनिटी में जो ये फीमेल जेनिटल म्यूटिलेशन होता है गलत है, ठीक है। तो अब इस भाई ये तो बवाल हो गया फिर तो, ठीक है। अब ये लोग चले गए central board of Dawoodi Bohra वाले केस कोर्ट में कि सर ये क्या कर रहे हो, ये तो हमारा एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस है, ठीक है। अब ये कोर्ट, ये केस कोर्ट में है, तो सर ये नया क्या है फिर? एक केस था जिसका नाम है Sunita Tiwari versus union of India. इन्होंने एक फाइल किया लार्जर बेंच, अब फिर इसमें भी गया तो सुप्रीम कोर्ट ने लार्जर बेंच को रेफर कर दिया, तो अभी लार्जर बेंच सुन रही है। आर्टिकल 32 के अंदर एक रिट फाइल हुआ था ये बेसिकली, राइट। एफजीएम है, फीमेल जेनिटल म्यूटिलेशन, जिसको आप खतना भी बोलते हो, फीमेल circumcision and khafat जिसको बोला जाता है, which petitioner said was carried out on every girl child in the Dawoodi Bohra community. ठीक है, इसके रिगार्डिंग सारी इंफॉर्मेशन मैंने आपको प्रोवाइड कर दी हैं एंड आई होप इसको आप अच्छे से पढ़ेंगे। फोर्थ बात आती है entry of Parsi women married to the non Parsi in the Agiary. देखिए क्या होता है कि अग्यारी एक प्रोसेस होता है पारसी वुमेन का, तो Parsi women married to a non Parsi, इसमें क्या होता है कि एक लड़की होती है, उसने एक नॉन पारसी से शादी कर ली, ठीक है, तो जब उसके फादर का फ्यूनरल हुआ तो एक उसके उसको अलाउ नहीं किया गया because she was a non Parsi शादी करने के बाद। तो एक एस एल पी फाइल की है Gulrukh Gupta versus Burjor and Pardiwala, arose out of a judgment passed by the Gujarat High Court in 2012। तो इस केस में क्या होता है कि पहले गुलरुख एक कॉन्ट्रैक्टर था गुप्ता, जिसका पूरा नाम है गुलरुख गुप्ता, वो हाई कोर्ट जाते हैं 2010 में। After her friend who too like her was a Parsi married to a Hindu was denied entry to the Tower of Silence during her mother's last rite some years ago. ठीक है, उसकी माँ का लास्ट राइट होता है तो उसको एंट्री नहीं मिलती क्योंकि she was she married to a non Parsi person. तो दिसंबर 2017 में एक कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ने ऑब्जर्व किया कि भाई मैरी कर लिया इसका मतलब क्या, माँ तो उसकी माँ ही है, डीएनए थोड़ी ना एवेपोरेट हो जाएगी शादी के बाद, ये कोर्ट ने कहा। And surrender her affection to her father कि वुमेन डज नॉट, तो सरेंडर नहीं करती है शादी होने के बाद, तो वो कंप्लीटली जा सकते, कंप्लीटली फाइन, ऐसा कोई आपका एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस में माने नहीं होगा। ठीक है, तो मैंने पूरा ओपन कर दिया है जितने भी तरह के एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिसेस थे सब के बारे में, एक केस से चार पांच केसेस कनेक्ट कर दिए, एक्ट्स बता दिए, आर्टिकल्स बता दिए। If you are satisfied with this kind of explanation, do mention the comment section, जो भी आपको मन हो, just you can type it, right. चलिए नेक्स्ट जनरेशनल लॉन्च व्हीकल। अब ये जो पर्टिकुलर चीज आई है नेक्स्ट जनरेशन लॉन्च व्हीकल, आप एक बार नोट कर लीजिएगा। एक सिंपोजियम हुआ, एक सिंपोजियम हुआ जिसे कहते हैं इंजीनियर्स कंक्लेव, इंजीनियर्स कंक्लेव 2022। ये कंक्लेव हो रहा था, इसमें कहा गया कि सर हम ना एक वो करेंगे, फ्यूचर लॉन्च व्हीकल्स लगाएंगे, फ्यूचर लॉन्च व्हीकल है। तो फ्यूचर लॉन्च व्हीकल में जाने से पहले हम थोड़ी सी बातें करते हैं इस कंक्लेव के बारे में, ठीक है। इंजीनियर, इंजीनियर कंक्लेव 2022, ये कंक्लेव हुआ आपको, अ, L P S C Thiruvananthapuram, right, L P S C Thiruvananthapuram में ये इंजीनियर्स कंक्लेव हुआ और इसको चेयर कर रहे थे, इसको चेयर कर रहे थे S Somanath. Who is S Somanath? S Somanath is ISRO chief, right? ISRO chief इसको चेयर कर रहे थे। अब बात क्या आती है इसकी थीम की, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है।
थीम। तो दो थीम थी। पहली थीम थी इनकी space for national development, space for national development. अब इस थीम को प्रायोरिटी दे रहे थे इसरो वाले। एक होता है ना कि स्पॉन्सरशिप, वही चीज़ है। उसके बाद आती है सेकेंड थीम। सेकेंड थीम थी इनकी making India global manufacturing hub, making India a global manufacturing hub, ठीक है। और इसको कर रहा था आई एन ए ई, ये कॉलेज है आपका, नहीं कर रहा था, इंटरनेशनल नेशनल जो भी है देख लेना एक बार फुल फॉर्म। तो this was the engineer conclave L P S C Thiruvananthapuram. दो थीम था इनका, एस सोमनाथ चेयर कर रहे थे, एक को इसरो और एक को आई एन ए ई, राइट। तो इसमें किसी भी तरह का कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। चलिए अब आते हैं अपने फ्यूचर लॉन्च व्हीकल पे। तो इसमें ही कहा गया है कि सर हम ना फ्यूचर लॉन्च व्हीकल करेंगे। The ISRO is developing a rocket named next generational vehicle to replace the polar satellite launch vehicle, right. ये कंप्लीटली न्यूज है, बट कब हुआ था? इंजीनियर कंक्लेव में। NGLV क्या है? ये एक सेमी क्रायोजेनिक प्रोपल्शन होगा। सेमी क्रायोजेनिक प्रोपल्शन का मतलब क्या होता है? Refined kerosene as fuel with liquid oxygen as oxide, oxidiser और the booster stages which is cheaper and efficient. क्यों लाया जा रहा है? क्योंकि चीपर एफिशिएंट है, हम यूज कर सकते हैं इसको बूस्टर स्टेज पे। According to ISRO the NGLV should be cost efficient, 3 stage reusable, 3 बार यूज कर सकते हो, and capability of 10 tons to the geostationary orbit. तो जियो स्टेशनरी ऑर्बिट में 10 टन की इसकी कैपेसिटी है। NGLV will feature a simple robust design, वही सिंपल सा डिजाइन होगा। Potential use will be the area of launching communication satellites, deep space missions, ये इसके यूजेस हैं। बट आपको पिछले वाले से ज़्यादा मतलब रखना है। अब सर पी एस एल वी क्या होती है? पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। तो बेसिकली यार बहुत सारी बातें कर चुके हैं हम इस पर पहले ही, तो बात करते हैं, देखते हैं। And, uh, it is a indigenously developed expandable launch system. Obviously launch system है जिससे रॉकेट्स वगैरह लॉन्च किए जाते हैं। और कब बिल्ड हुआ था? नाइनटीन एटीज़ में, right. It comes in the category of medium lift launchers. ये ऐसे ऐसे छोटे छोटे क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है। मीडियम लिफ्ट लॉन्चर्स है ये PSLV, with a reach up to the various orbits. और इसको ना एक बार उससे लिंक कर लीजिएगा, अमेरिका वाला जो आपका था mission, America mission in space, right. और ये किसके थ्रू हुआ था? नासा के थ्रू, जिसका नाम था डार्ट।
उसके साथ लिंक करके इसको देख लेना है, ठीक है। All the operations of PSLV are controlled by Satish Dhawan Space Centre, Sriharikota, East Coast, India, right. इसमें कोई भी तो अभी तक देख लिया हम लोग कि ये पीएसएलवी का क्या था, PSLV Sriharikota and polar satellite launch vehicle, और उसको जो आपका जो मॉडर्न वाला था उसको भी हम लोगों ने पूरे अच्छे तरीके से फॉलो किया। एंड आई रिकमेंड यू कि ये सब ना पढ़ रहे हो अच्छी बात है, but that case law of hijab उसको बहुत अच्छे से फॉलो करना, बहुत अच्छे से फॉलो करना, it is much needed that कि आप केवल हिजाब को हिजाब की तरह से मत देखो ना कि क्यों डाइवोर्स करना है उस पर्टिकुलर टॉपिक को। बहुत सारे केस लॉज हैं उसके साथ, एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस डॉक्ट्रिन है, आर्टिकल 13 है, 16 है, 15 है, 19 1 ए है, 21 है, 25, 26 एंड 51। सांस तक रुक जाती है इतने आर्टिकल्स बोलने में, तो अच्छे से पढ़ लेना, you can expect topic from that. और CLAT सैंपल पेपर आज रिलीज हो चुका होगा, अटेम्प्ट करके बताइएगा The Hindu में से कितने कितने क्वेश्चंस आप एक्सपेक्ट कर पा रहे हैं, राइट। तो बताइएगा जरूर, क्योंकि उससे आपकी ही प्रिपरेशन को इफेक्ट होता है, राइट। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्या है इसमें। 4 स्टेजेस में होगा ये, 4 स्टेजेस, PSLV 4 स्टेज है और अपना मॉडर्न वाला 3 स्टेज, तो इसलिए नया लाना चाह रहे हैं ये लोग। Comprising a combination of solid and liquid fuelled rocket stages. The first stage is the very bottom is solid fuelled, second stage is liquid, and third stage has a solid fuelled rocket motor, and fourth stage is the launcher. तो ये 4 स्टेज में काम होता था, अब 3 में हो जाएगा, अच्छी बात है ना। अब आप खुद सोच के देखो कि CLAT पहले साल भर प्रिपरेशन करने के बाद होता था, अब 3 महीने में काम हो रहा है। तो इस तरह से चीजों को सिंक करना है। PSLV 4 स्टेज में होता है और जो मॉडर्न व्हीकल है वो 3 स्टेज में काम करेगा, राइट। तो इसको थोड़ा सा लिंक करिए and these kind of topics are very important when it comes to the CLAT. ये देख के मैं भी एक सेकंड के लिए शॉक हो गया था, Slender Loris, तो देख कर डरना नहीं है Slender Loris को, ये काफी न्यूज में है और सेलिब्रिटी बना हुआ है, ठीक है। तो इसको देखते हैं क्या है। India's first ever sanctuary for the endangered, जहां भी एंडेंजर्ड आए अंडरलाइन कर लेना, आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से रेड लाइट अलर्ट हो जाता है वहां पे, right. Slender loris will be set up in the Karur and Dindigul district of Tamil Nadu. क्या सेटअप हो रहा है? First ever sanctuary for the endangered slender loris, जो ये डरावना सा जानवर था, इसके लिए ever first ever sanctuary establish हो रही है इंडिया में। कहां पे? पहला ही क्वेश्चन बनता है Karur Dindigul district of Tamil Nadu, right. और जहां पर भी तमिलनाडु का नाम आता है ना, तो एक स्कीम याद आ जानी चाहिए, that is the breakfast scheme. तो ये इस जानवर को खिलाने के लिए ब्रेकफास्ट स्कीम नहीं है, ये लोगों के लिए, राइट, क्योंकि न्यूट्रिशन वैल्यूज है, उनको इंक्रीज करना है, life expectancy, life expectancy and all, बहुत सारी चीजें। तो ये जस्ट फॉर द लिंक, ठीक है। आगे देखते हैं, the state government notified Kadavur slender loris sanctuary. Sanctuary का नाम क्या है? Kadavur loris sanctuary, Kadavur slender loris sanctuary under section two A twenty six one A one B of wild life protection act 1972। Question ही क्वेश्चन, डायरेक्ट क्वेश्चन, कोई मतलब नहीं। अभी भी आप लोगों ने देखा कैसे ग्रीन रेवोल्यूशन से क्वेश्चन आया, तो कहाँ चले गए थे यार। ग्रीन रेवोल्यूशन पता है फर्स्ट 5 ईयर प्लान में आया था 1951 to 56 green revolution, M S Swaminathan, right, and white revolution Verghese Kurien. इसके बारे में मैंने थोड़ी बहुत बातें भी की थी when in August I guess, अगस्त और सितंबर कि I guess it was September news, right. September 19 और 20 को मैंने डिस्कस भी किया था जब चाइना ने बात किया था कि pink revolution and red revolution के बारे में, तो उस टाइम पे भी हम लोगों ने बातें की थी इस बारे में। सो CLAT ने जो क्वेश्चन पेपर दिया आपको, मॉक पेपर, दो एक्चुअल से अलग होगा, बट वो पेपर से ही था, ठीक है। तो कहीं से भी ये मत बोलना कि पेपर से नहीं था सर कुछ, सब कुछ पेपर से था। एक एक न्यूज़ निकाल के दिखा दूंगा कि यहाँ से पूछा है। तो ये सेंचुरी याद रख लेना, ये थोड़ा सा अनएक्सपेक्टेड पैराग्राफ होगा अगर आता है तो आपको पढ़ लेना एक बार, क्योंकि मोस्ट डाइवोर्स्ड टॉपिक है, कोई नहीं पढ़ रहा, पढ़ लो थोड़ा सा। हिंदू ने एक छोटा सा पेज दिया है इसको, ये हिजाब हाइप हो गया तो पढ़ लिए, ये हाइप नहीं होगा बेचारे जानवर छोड़ दो, गलत बात है। तो कडावूर स्लेंडर, ये जो सेंचुरी है लॉरिस सेंचुरी, इसको याद रखना। And by which act 26A1B of Wildlife Protection Act 1972। तो चलिए इनके बारे में भी पढ़ लेते हैं। पूरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी इनके नाम पे बन रहा है। Slender loris is a small nocturnal mammal that spends most of its life on trees. पेड़ पे रहने वाला तुम्हें क्या ही कुछ कर रहा है। They are the native to India and Sri Lanka. Location से समझना है कहाँ है ये, माय बैड, ये पता नहीं क्या ही बन गया, देखते हैं, ठीक है। और ये कहीं यहाँ पर आ रहा है तमिलनाडु में, ठीक है। तो तमिलनाडु का ही नेटिव होगा श्रीलंका। And are also among the world's top 25 endangered primates. पहली बार ये नॉक्टर्नल है, पहला क्वेश्चन, ठीक है। और ये किसका नेटिव है? इंडिया एंड श्रीलंका का। दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे ऐसे ऐसे क्वेश्चंस फ्रेम होते हैं, राइट। उसके बाद देखते हैं, they are listed under the endangered species as per the International Union for Conservation of Nature, IUCN के अंडर है। They are also protected under Schedule 1 of Indian legislation of the Wildlife Protection Act 1972. जितने भी एंडेंजर्ड स्पीसीज होते हैं वो इंडिया के section 1 of Wildlife Protection Act से प्रोटेक्टेड होते हैं, तो उसमें कोई दो राय नहीं है, ये पता होना ही चाहिए, क्योंकि जहां पर वर्ड एंडेंजर्ड होता है वहां पे ये शेड्यूल 1 एंटर कर जाता है, राइट। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। They act as biological predators of pests that harm agriculture crops and help farmers, right. तो ये क्या करते हैं, जो पेस्ट होता है, पेस्ट क्या होता है, एंटी पेस्ट होता है, पेस्टिसाइड आप बोलते हैं, छिड़कना जरूरी होता है, तो ये पेस्ट को खाते हैं, they are the predators of pest, तो फार्मर की हेल्प करते हैं, राइट। तो इसका मतलब ये नहीं कि पाल ही लो एकदम, right. As per the report there are 14,000 slender loris in the Dindigul and Karur forest in Tamil Nadu. काफी प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट है, अनटच्ड भी है कुछ हद तक, राइट।
बट इसमें इनकी प्रोटेक्शन बहुत ज़रूरी है क्योंकि इनकी अमाउंट बहुत कम है, 14,000, नहीं तो टाइगर वा, cheetah वाला हाल हो जाएगा, राइट। अभी cheetah कहाँ से मंगाना पड़ा, कमेंट सेक्शन में बताइएगा इंडिया ने अभी किस कंट्री से cheetah मंगवाया है। मोदी जी के बर्थडे के दिन मंगवाया, भूलना नहीं है एकदम, बर्थडे इंपॉर्टेंट है मोदी जी का, उसी दिन आया था वो। और ये 14,000 Slender Loris मंगवाना पड़ जाएगा अगर नहीं प्रोटेक्ट किया अभी तो, राइट। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। ये है हमारे मोदी जी, पीएम गति शक्ति, नाम लिया आगे पीएम गति शक्ति, प्रगति की गति भारत की शक्ति, ठीक है। ये टैगलाइन याद रख लेना, प्रगति की गति भारत की शक्ति। CLAT पूछ देगा फिर बोलेगा कहाँ से आ गया। Counselling pillars of new India to cover the infrastructure initiative like Bharatmala, Sagarmala, Udan, ports, economic zones and railway. मतलब ओवरऑल कनेक्टिविटी के बारे में बात करता है, राइट। तो ये फोटो जरूर देखना, ये फोटो फालतू में नहीं लगा दी मोदी जी अच्छा लगने लगा दिया, नहीं, ये कारण से है। प्रगति की गति भारत की शक्ति होगी, ये टैगलाइन है। और किस एरियाज में ये हो गया। सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर जैसे कि हॉस्पिटल्स, यूनिवर्सिटीज, इन पे काम होगा और new possibilities of the future economic zones पे काम होगा, ठीक है। तो ये छोटी छोटी चीजें हैं जो माइंड में होनी चाहिए, there is no if और बट। तो according to the Union Ministry of Commerce and Industry, commerce, food, public distribution system and textile, the PM Gati Shakti master plan क्या करेगा, ये save over 10 lakh crore annually by improving the logistic efficiencies. अभी हम लोगों ने बात किया इंफ्रास्ट्रक्चर पे काम करेगा। ये पीएम गति शक्ति मास्टर प्लान कब लॉन्च हुआ था, 13 अक्टूबर 2021। ये एक डिजिटल प्लेटफॉर्म है, 16 मिनिस्ट्रीज को एक साथ ला रहा है, including railways and roadways together. देखो रेलवेज जो है वो बैकबोन है इंडिया का, अगर रेलवे नहीं होता, अंग्रेज चले गए, एक ही चीज ढंग की छोड़ गए थे रेलवे, जो भी उन्होंने खुद के लिए बनाई थी, क्योंकि उन्हें खुद एक्सपोर्ट करना था, सामान इधर से उधर ले जाना था, तो वो भी सेल्फ ही, सेल्फ ही था, कुछ ऐसा नहीं था कि हमारे भलाई के लिए कर, तो हम लोगों ने उसे अपने अच्छे के लिए इम्प्रूव किया, ठीक है। थर्टीन अक्टूबर 2021 को ये गति शक्ति आया जो कि ओवरऑल इंफ्रास्ट्रक्चर और लॉजिस्टिक्स पे काम करेगा। तो ये बेसिक इन्फॉर्मेशन है जो यहाँ पर आपको आइडिया होना चाहिए इसका। आगे देखते हैं, ये कनेक्टिविटी इंप्रूव करेगा, भारतमाला सागरमाला पे काम करेगा and the economic zones like textile clusters, pharmaceuticals इस पे काम करेगा। जो फोटो में है ना वही आगे लिखा हुआ है, तो उससे अच्छा वो फोटो देख लो, ज़्यादा क्लियरिटी हो जाएगी, एक बार में सारा काम खत्म हो जाएगा। क्यों काम बढ़ाना है खुद। This is power X 2022। क्या है पावर एक्स 2022? तो इसमें दो टर्म्स है, एक है CERT In and power CERTs jointly conduct a cyber security exercise, जिसको इन्होंने कहा power X 2022। Cyber security exercise, जैसे मलाबार होता था इसके बीच, क्वाड नेशंस के बीच में। तो देखो जो टॉपिक्स पे डिस्कशन हो सकता था, एक्सप्लेनेशन हो सकते थे, ओपिनियंस हो सकते थे, आई हैव डिस्कस दैट, और आधे घंटे से ऊपर डिस्कस किया हम लोगों ने इस टॉपिक को। इस पे क्या ही है, याद कर रहा है, सर्ट इन और पावर सर्ट्स ने किया power X cyber security exercise, right. Indian computer emergency response team CERT In in collaboration with the power CERTs successfully designed and conducted the cyber security exercise, जिसको इन्होंने नाम दिया पावर एक्स। थीम क्या थी एक्सरसाइज की? Defending cyber induced disruptions in IT और इंफ्रास्ट्रक्चर और ओटी इंफ्रास्ट्रक्चर।
Objective of the exercise क्या था? रिकॉग्नाइज करो, एनालाइज करो एंड रिस्पॉन्ड करो cyber incident in IT and OT system. तो ये थीम याद रख लेना, ऑब्जेक्टिव याद रख लेना, पावर एक्स याद रख लेना। इस टाइप के ही क्वेश्चंस आपके एग्जाम में भी फ्रेम होंगे, there is nothing to discuss. CERT In क्या होता है? Indian computer emergency response team है सर्ट इन, और is an office within the ministry of electronics. Obviously computer है तो इलेक्ट्रॉनिक्स में ही आएगी नहीं, अर्बन अफेयर्स में थोड़ी नहीं चला जाएगा। It is the nodal agency to deal with the cyber security in India and strengthen the security domain. Now ये इंपॉर्टेंट है आज का। आप सर्ट इन तो थोड़ा सा है, ज़्यादा है नहीं, एक बार देखोगे वैसे भी याद हो जाएगा। What not to be missed में कुछ इंपॉर्टेंट है, the democratization of the India in the Mandal way. ये आपको ले जाएगा नाइनटीन नाइन्टीज़ में, और इस टॉपिक को लिंक करना है S C and S T community से। एस टी एस सी में बात करें तो जो अभी क्रिश्चियंस की डिमांड है, जिसपे एक आपकी कमेटी बैठी है, कमेटी का नाम जल्दी से बता देना क्या है। और एस टी में एक पहाड़ी कम्युनिटी है जम्मू कश्मीर की, उसको एस टी का स्टेटस देके आए हैं अमित शाह। आप बता दीजिएगा कमेंट सेक्शन में कि ये कौन सी पहाड़ी कम्युनिटी किस रीजन से बिलोंग करती है। अगर ये नहीं पता है ना my friend, you literally need a very hard core revision. ऐसी ऐसी चीज़ें आती हैं, क्वेश्चन पेपर टफ होता है। Does India needs a population policy? China के कॉन्टेक्स्ट में लिखा गया है कि इंडिया की बढ़ती पॉपुलेशन, देखो हमारी क्या है ना, पॉपुलेशन बढ़ रही है दिन ब दिन, लाइफ एक्सपेक्टेंसी बढ़ रही है और फर्टिलिटी रेट घट रही है। फर्टिलिटी रेट क्या होती है? तो number of children that a women can bear in her whole life time, तो वो वैसे भी कम हो गई है, 2.2 हो गई है, और लाइफ एक्सपेक्टेंसी 68 69 जा रही है, तो it should be just controlled. पढ़ लेना। सेलिब्रिटी रीमेक, ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है for the aspect of English और रीजनिंग, लॉजिकल रीजनिंग की बात हो रही है यहाँ पे। The Interpol general assembly meeting in Delhi, कल हम लोगों ने इंटरपोल बहुत डिटेल में डिस्कस किया, एनसीआरबी को, एनसीबी को डिस्कस किया, सीबीआई को डिस्कस किया, लियोन फ्रांस देखा, जनरल असेंबली भी देखी। तो ये अच्छे से पढ़ लेना। इंटरपोल का हेडक्वार्टर जनरल असेंबली से होके आता है 4 इयर्स के लिए, राइट। कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा who is the current head of Interpol. अगर ये सब चीज़ें नहीं पता है तो you literally need a revision, नहीं तो बहुत बड़ा ब्लंडर होगा एग्जाम में, क्योंकि मॉक एनालिसिस, मॉक जो है ना CLAT का, वो उसी को ईजी लग रहा है जो डेली डेली पेपर पढ़ रहा है। कैप्सूल खाने वालों को ईजी नहीं लगेगा, फिर वही बोलोगे कहाँ से आ गया, फिर 5 में से एक अटेम्प्ट करोगे, 2 अटेम्प्ट करोगे, फिर कहोगे अरे कुछ पढ़ा ही नहीं साल भर। Check your learning, which state is set to the first to provide the medical education in Hindi. बहुत डिटेल में कमीशन कमिटीज के साथ पढ़ा था, केवल यही नहीं पढ़ा था, बहुत ज़्यादा डिटेल में पढ़ा था। कल की ये न्यूज़ से है, so just go through it if you are not able to answer. और पता नहीं चल रहा है कि कौन सी कमेटी है, एस के धर कमेटी नहीं पता है, अगर जेबीपी नहीं पता है, राइट, अगर आपको स्टेट रिऑर्गेनाइजेशन नहीं पता है तो you literally need a hard core revision on it. In which year parliament pass the controversial NJAC, कल तो बहुत डिटेल में डिस्कस किया हम लोगों ने, कोलेजियम सिस्टम से रिलेटेड है। और बताइएगा एनजैक को काटने वाला, राइट, काटने वाला कौन सा केस था, उस केस का नाम बताइएगा। The first world dash day was celebrated on Wednesday, IUCN red list, तो बता देना कौन सा है, ये कल की न्यूज से है। Biological passport offer seen in news is related to, ये I told you to just read an article, right, कि ये स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, मैंने बताया भी था कि ये आर्टिकल पढ़ना, इट विल हेल्प यू वहीं से। And such kind of question you can expect from AILET, right. This is the tough question regarding the sloth bear, IUCN related है, आज भी हम लोगों ने देखा है, शेड्यूल 1 के रिगार्डिंग देखा है, बट तो बताना क्या है इसका आंसर, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट और आंसर्स मिल ही जाएंगे, ये रहे आंसर सारे, तो just go through it and, uh, तो देखना है अच्छे से। And if you have any doubt regarding this, just mention in the comment section, I surely take it down. And one more thing, हिजाब वाला केस अगर अच्छे से समझ में आए, because it is the center point as of now, तो उसको एक बार देख लेना, बता देना। If you are just able to grasp it completely, एक thumbs up is sufficient, right? Thank you, that's all from my side.